दर्भंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में चार बच्चों की दर्दनाक मौद चार में कोरोना से पिडित था एक बच्चा बच्चों में निमोनिया के भी थी लक्षन उत्तर भारत के सबसे बड़े अस्पताल दर्भंगा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल या DMCH से आई एक ख़बर परेशान करने वाली है दर्भंगा मेडिकल कॉलेज में 24 घंटे में चार बच्चों की मौद हुई DMCH के प्राचारी और CCU के प्रभारी के मुताबिक बच्चों में निमोनिया जैसा सिम्टम था उन्हें सांस में भी तकलीब थी उन्हें गंभीर हालत में लाए गया था चार बच्चों में एक कोरोना पॉस्टिव था और बांकी तीन निगेटिव चार में एक ही बच्चा कोरोना पॉस्टिव था लेकिन जन अधिकार पार्टी के नेता पप्पु यादव ने इसे कोरोना के तीसरी लहर बताना शुरू कर दिया पप्पु यादव ने ट्वीट किया सियम सहब करबद निवेदन है कि बिहार के बच्चों को करोना की तीसरी लहर के कहर से बचा लीजिए ये नौनी हाल आपके खसता हाल अस्पतालों को जेल नहीं पाएंगे और विलंब हस्तक्षिप कीजिए आनि था माबाप की आँखों के तारे तूटेंगे मा की गोट सूनी होगी तो मरमाहत ममता के क्रोट से सारे तख्त और ताज बिखर जाएंगे बच्चों की मौत तो कोरोना और निमोनिया से हो लेकिन इस दरदनाग ख़बर को जरा इस तस्वीर से जोड़ कर देखिए जो पिछले दो दिनों में आई है जब अस्पताल का ऐसा नजारा हो आपात कालिन विभाग से मेडिसिन और शिशु विभाग तक पानी पानी हो तो फिर यहां के मरीजों का तो भगवान ही माली है यह बिहार के दरबंगा इस्थित मशूर सरकारी अस्पताल बीम सीच के तस्वीर यास दूफान में जाते जाते शहर में ऐस्थी बारिश कराई कि अस्पताल में भारी जल भराव हो गया देखे किस तरह एक तरफ मरीज स्ट्रेचर पर लेटे हैं और दूसरी तरफ वार्ड में पानी भरा हुआ है अस्पताल का कोरीडोर हो या दवा विवार चाहरों तरफ पानी का सामराज तबाही जो होती है इसी रूप में होती है अचानक कहीं बारिस आ जाएगा पानी आधी तूफान आ जाएगा और व्यवस्ताओं को ध्वस्त करने की कोशिस करता है जब ऐसा कुछ होता है तो हमारे DMCH के अंदर भी जो बहुत तेज बारिस हुई उसका असर दिखा और प्रसासन उसको ठीक करने में लगा है तुरण पानी को पंप आउट करने की विवस्ता हो रही है ऐसे वक्त में जब बिहार कोरोना संकट से जूज रहा है दरभंगा Medical College अस्पताल का ये हाल कहीं से सिस्टम पर भरोसा पैदा नहीं करता है जब अस्पताल ही बीमार हो तो फिर मरिज्यों का क्या होगा दरभंगा से प्रलात कुमार के साथ आज तक देरो